दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। कंपटीशन एग्जाम्स के प्रीवियस पेपर लेकर हम एक बार फिर उपस्थित हैं। दोस्तों ये पेपर सेल का है, steel authority of India limited का राउरकेला प्लांट के लिए और ऑपरेटर कम टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल की पोस्ट के लिए अभी रिसेंटली एग्ज़ाम हुआ है। साथियों ये पेपर 26 सितंबर 2021 का है, यानी अभी रिसेंटली ये पेपर हुआ है। ट्रेड थ्योरी से संबंधित इसमें कुल 50 क्वेश्चन आए हैं दोस्तों, और हम इस वीडियो में उन्हीं का सॉल्यूशन करने वाले हैं। ऑफलाइन पेपर हुआ था, ओएमआर सीट पर answer key देनी थी, इसलिए हमारे पास केवल पेपर है, तो ऑफिशियल answer key इसकी अभी नहीं आई है, लेकिन हम पूरे पेपर का सॉल्यूशन आपको करेंगे और डिटेल सहित उत्तर बताएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखना। साथियों जैसा कि मैंने बताया कि इसमें ट्रेड थ्योरी से यानी अपने इलेक्ट्रिकल से संबंधित 50 क्वेश्चन आए थे, तो हम इन सभी 50 क्वेश्चन को दो पार्ट में सॉल्यूशन करेंगे, यानी 25 क्वेश्चन इस वीडियो में होंगे और 25 क्वेश्चन आपको पार्ट सेकंड वीडियो में मिल जाएंगे। यानी 51 से लेकर 75 तक इसमें रहेंगे और 76 से लेकर 100 तक के जो क्वेश्चन है उसको हम पार्ट टू में सॉल्यूशन करेंगे। सभी क्वेश्चन लास्ट तक आप ज़रूर देखें दोस्तों, और यदि आपको क्वेश्चन पसंद आ जाए, एक्सप्लेन करने का तरीका अच्छा लगे, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं आपको कैसा लगा। आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर कर लेवें। अपने दोस्तों को इस वीडियो को फॉरवर्ड कीजिए जितना आप कर सकते हैं। चलिए दोस्तों क्वेश्चनों से शुरू करते हैं। सवाल हिंदी इंग्लिश दोनों में है तो आप अच्छे तरह से इसे देख पाएंगे, लेकिन ऑफलाइन पेपर की फ़ोटो है तो थोड़ा सा हो सकता है आपको देखने में कम दिखाई दे। क्वेश्चन कंप्लीट मैं आपको पढ़ करके बताऊंगा। सवाल नंबर 51 आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों। बैटरी को चार्ज करने के लिए किस प्रकार के जनरेटर का उपयोग करते हैं? डीसी जनरेटर का सवाल पूछा आपसे। Which type of DC generator is used to charge the battery? Shunt, series और कंपाउंड, या कोई भी ले सकते हैं, ऐसा ऑप्शन हमें दिया। तो नो डाउट बैटरी चार्ज के लिए हमेशा शंट जनरेटर का उपयोग होता है। हमारा यहाँ पर ए उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा, शंट जनरेटर ऑप्शन के साथ हम जाएंगे। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, हमारा एंड्रॉयड APP download ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक नहीं किया तो कर लीजिए। वहाँ पर आपके लिए free practice test, paid test और पेड वीडियो कोर्स अवेलेबल है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं दोस्तों। सेकंड क्वेश्चन है, यानी 52 नंबर क्वेश्चन। 52 नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है, कि निम्न में से कौन सा जनरेटर किसी भी भार पर निरंतर वोल्टेज दे सकता है, यानी कांस्टेंट वोल्टेज हमें कौन देगा। क्यूमुलेटिव कंपाउंड जनरेटर की बात कर रहा है यहाँ पर, क्योंकि देखो सेपरेटली एक्साइटेड जनरेटर जो है इसकी यदि बात की जाए तो ये आपके वोल्टेज जो है वो वेरिएशन आता है, भार के साथ इसकी वोल्टेज थोड़ी सी घटती है। सेल्फ एक्साइटेड की अगर बात करें तो सीरीज शंट और कंपाउंड तीनों आ जाते हैं। ऑप्शन के हिसाब से हमें ए ऑप्शन के साथ जाना है, लेवल कंपाउंड जनरेटर करेंगे, फ्लैट कंपाउंड भी बोलते हैं इसको, और इसकी वोल्टेज जो है वो भार के आधार पर कभी भी परिवर्तित नहीं होती है। नेक्स्ट सवाल है कि एक डीसी मोटर में बैक ईएमएफ किस बात पर निर्भर करता है। देखो अगर आपको बैक ईएमएफ का प्रॉपर फॉर्मूला याद है और phi Z N P sixty A वाला फॉर्मूला अगर अपना अपनाएं, phi Z N P sixty A है ना, बटे सिक्सटी ए सॉरी, तो इस फॉर्मूले के हिसाब से अगर आप देखें फ्लक्स पर भी निर्भर कर रहा है, नंबर ऑफ कंडक्टर पर भी हो रहा है, स्पीड पर भी हो रहा है, पोल और पैरेलल पथों पर भी हो रहा है। ऑप्शन क्या क्या दिए गए? मशीन की गति, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, आर्मेचर चालकों की संख्या, इसलिए डी उत्तर हो जाएगा ऑल अबव, यानी उपरोक्त सभी इसमें आ जाएगा। अगला सवाल, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। What is the standard direction of rotation of a commercial motor? एक वाणिज्यिक मोटर जो होती है उसके घूमने की मानक दिशा क्या होती है? दोस्तों ध्यान से देखना मेरे इस क्वेश्चन को, मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, सवाल में क्या पूछा गया है। देखो स्टैंडर्ड डायरेक्शन पूछी है, इसका मतलब ए और बी दोनों तो नहीं आएंगे। स्टैंडर्ड का मतलब होता है कि वो किसी एक खास दिशा में रोटेट करनी चाहिए, ठीक है ना, इसलिए ऐसा मानते हैं। पहली बात तो ये ध्यान रखना कि मोटर में दो साइड होती है, एक को बोलते हैं डीई साइड और दूसरी को बोलते हैं एनडीई साइड। डीई का मतलब होता है ड्राइविंग एंड और एनडीई का मतलब होता है नॉन ड्राइविंग एंड। यानी ये नॉन डीई साइड जो है ना, एनडीई साइड है, ये होती है जिस साइड अपना कूलिंग फैन लगता है, ये तो कुछ भी नहीं हो। और डी साइड वो है जहाँ अपने कपलिंग लगती है, जैसे आगे शाफ्ट लग गई कोई भी जिसके साथ कपलिंग हो रही हो, चाहे वो आगे पंप हो पानी का, चाहे पंप हो ऑयल का, या फिर आगे कोई फैन लगा हुआ हो जो एयर बनाने के लिए यूज कर रहे हो। हमेशा कहते हैं कि इसको डी साइड से देखा जाता है, यानी ड्राइविंग एंड से देखना होता है। और ड्राइविंग एंड से देखें तो मोटर की direction of rotation anti clockwise होनी चाहिए दोस्तों, ध्यान रखें। वाणिज्यिक जो माना जाता है ना, कमर्शियली लगभग सभी मोटरें जो है वो एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करती है। हालांकि वैसे मोटर को क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों में चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बट यहाँ पर हमसे स्टैंडर्ड डायरेक्शन पूछा है, मानक के बारे में बात की गई है दोस्तों, ध्यान रखें। सो बी ऑप्शन के साथ हमें जाना है, ड्राइविंग एंड से देखने पर एंटी क्लॉकवाइज होनी चाहिए, ये ध्यान रखना हमेशा।
अगला सवाल है, वेल्डिंग जनरेटर में किस प्रकार की वाइंडिंग होती है? तो वेल्डिंग जनरेटर में लेप वाइंडिंग होती है। क्यों? क्योंकि वेल्डिंग जनरेटर जो है ये हाई करंट वाले होते हैं और हाई करंट के लिए हम सब जानते हैं कि लेप वाइंडिंग ही काम में ली जाती है, इसलिए हमारा सी उत्तर यहाँ बिल्कुल सही है। अगला सवाल है, डीसी मोटर को आसानी से कैसे पहचान सकते हैं? वाइंडिंग, योक, चालक का साइज देखकर या कम्यूटेटर देखकर। अब आप ही बताओ भाई, एसी मोटरों में कम्यूटेटर होता है क्या? नहीं ना। मतलब यहाँ पर ये कहना चाह रहा है वो कि आपको एसी मोटर है या डीसी मोटर, इसकी पहचान कैसे हो जाएगी? तो कम्यूटेटर देखते ही होगी कि नहीं बताओ, क्योंकि साधारण सी बात है कम्यूटेटर डीसी में ही है, एसी में तो नहीं होता है। इसलिए कम्यूटेटर को देख करके हम आसानी से बता देंगे कि ये मोटर एसी है या डीसी है। अगला सवाल, ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि आर्मेचर रिएक्शन के कारण डीसी मशीनों का चुंबक वाहक बल एमएमएफ यानी मैग्नेटोमोटिव फोर्स जो है उसकी आकृति कैसी होती है? तो वो आकार में त्रिभुजाकार हो जाता है, ध्यान रखना। और यदि मेन फ्लक्स डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर लेता ना दोस्तों, तो वो फिर आपका विषम चतुर्भुजाकार यानी ट्रेपेजॉइडल प्रकार का हो जाता। दोनों को याद रखना, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए माने जाते हैं, ठीक है ना। दोनों के क्वेश्चन पेपर में आ सकते हैं। अगला सवाल, सामान्यतः एक तीन फेज स्लिपरिंग इंडक्शन मोटर निम्नलिखित से स्टार्ट होता है। स्लिपरिंग इंडक्शन मोटर और, और केज मोटर, दो प्रकार की थ्री फेज इंडक्शन मोटर होती है और इन दोनों मोटरों के लिए ओवरऑल हमारे पास चार प्रकार के स्टार्टर होते हैं, डीओएल, स्टार डेल्टा और ऑटो ट्रांसफार्मर। ये तीनों तो लगते हैं केज टाइप मोटर के लिए, स्क्रॉल केज इंडक्शन मोटर के लिए। और रोटर रेजिस्टेंस स्टार्टर, या यहाँ पर इन्होंने स्टेटर रोटर स्टार्टर लिख दिया, बात एक ही है, ये हमारे वाउंड रोटर मोटर के लिए होता है। यानी स्लिपरिंग मोटर के लिए बात की जाए तो डी उत्तर हो जाएगा, बाकी तीनों जो है वो केज मोटर के लिए। आसान से ही क्वेश्चन है, लेकिन है टॉप लेवल के। एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन आने चाहिए, इससे हमें पता लगता है स्टूडेंट की कितनी तैयारी है। अगला सवाल, निम्न में से कौन सा कंज्यूमर इंडक्टिव रिएक्टिव पावर होता है? मतलब प्रतिघाती शक्ति जो है वो प्रेरणिक शक्ति किसमें हो रही है? निम्न में से तीन तरह की पावर होती है, इंडक्टिव, कैपेसिटिव और ये कहें रेजिस्टिव बोल सकते हो आप लोड के अनुसार। देखो भाई, हीटर, फिलामेंट लैंप, फिलामेंट लैंप इनकैंडिसेंट लैंप को ही बोलते हैं, हमेशा ध्यान रखना, उद्दीप्त लैंप को बोलते हैं। इसके फिलामेंट या तो कार्बन के होते हैं या टंगस्टन के होते हैं। ये प्योर रेजिस्टिव सर्किट में आता है, ध्यान रखना। तो देखो ये दोनों जो ए और बी ऑप्शन है ये तो हो गए प्योरली रेजिस्टिव यानी शुद्ध प्रतिरोधी, कोई डाउट नहीं है। अब बात करते हैं सी और डी में, तो दोस्तों उत्तर तो आएगा इसका डी, देखो नो डाउट 100% डी उत्तर आएगा। इसमें ये मार्किंग पहले से सी पर करी हुई है तो गलत है, ध्यान रखना। डी है थ्री फेज इंडक्शन मोटर, क्योंकि इंडक्शन मोटर में 100% लेगिंग पावर फैक्टर ही होता है। तो फिर गुरु सी ऑप्शन क्या रह गया वो पढ़ लेते हैं। देखो सी ऑप्शन कह रहा है कि an electrolysis system withdraw the current via transformer and rectifier, यानी एक ऐसा वैद्युतिक अपघटन वाला सिस्टम जो ट्रांसफार्मर और रेक्टिफायर के द्वारा करंट लेता हो। वैद्युतिक अपघटन क्रिया हमेशा दोस्तों डीसी से होती है, ध्यान रखना। और डीसी सर्किट का पावर फैक्टर सदैव इकाई होता है, भले उसने ट्रांसफार्मर से करंट लिया हो, लेकिन हुआ क्या था, ट्रांसफार्मर केवल प्राइमरी साइड में रह गया, इनपुट साइड में रह गया, आगे कौन लगा हुआ है, रेक्टिफायर। रेक्टिफायर ने क्या किया, डीसी बना दी और उस डीसी से इलेक्ट्रोलाइटिक प्रक्रिया हो रही है। सो लोड कौन सा हो गया, रेजिस्टिव, वो भी एक तरह से, इसलिए डी उत्तर इसका आएगा क्वेश्चन का, ठीक है। अगला सवाल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये कह रहा है कि एक थ्री फेज इंडक्शन मोटर जो 420 वोल्ट और 60 हर्ट्ज की है, तो इसके संतोषजनक परिचालन करना है 50 हर्ट्ज पर, यानी 10 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी कम कर रहे हैं, वोल्टेज कितनी होनी चाहिए। दोस्तों फ्रीक्वेंसी कम करने के साथ वोल्टेज भी कम होनी चाहिए, ये ध्यान रखना। और एग्जाम्पल जब आप बड़े लेवल पर देखेंगे ना तो 480 वोल्ट वाली मोटर का उत्तर 400 वोल्ट आता है। कितना, 480 वोल्ट। लेकिन यहाँ पर अगर 420 वोल्ट भी दिया हुआ है तब भी हमें उत्तर डी 400 वोल्ट ही करना है, यानी 400 वोल्ट पर वो संतोषजनक चल सकती है। फ्रीक्वेंसी कम है तो कुछ वोल्टेज भी हमें कम करना होगा, याद रखें। और एक्चुअल में ये गलती से भी हो सकता है कि 420 टाइप हुआ हो, 480 ही दिया हुआ हो, उत्तर 400 वोल्ट ही करना है। अगला सवाल है कि जो छत पंखा होता है उसकी स्टार्टिंग वाइंडिंग में कैपेसिटर लगता है, बिल्कुल सही बात है। क्यों लगाया जाता है? फेज अंतर उत्पन्न करने के लिए, एक फेज के दो फेज बनाने के लिए, ताकि स्प्लिट फेज हो जाए और स्टार्ट हो जाए। लगभग ढाई माइक्रोफेरेड का होता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी डी उत्तर के साथ जाने में। कूलर की मोटर में लगभग चार माइक्रोफेरेड के आसपास का होता है। अगला सवाल है कि खिलौनों की जो मोटर होती है उनमें कौन सी मोटर काम में लेते हैं? तो अपने खिलौने जितने भी होते हैं उनमें शेडेड पोल मोटर का उपयोग करते हैं। कई विशेषता है इसकी, आकार में छोटी, वाटेज में छोटी, एफिशिएंसी बहुत कम है ना, पाँच से पैंतीस परसेंट दक्षता होती है इसकी, ओवरलोड नहीं सहन कर सकती, स्टार्टिंग टॉर्क बहुत कम होता है, घूमने की दिशा फिक्स होती है, शेडिंग रिंग इसमें काम में लेते हैं।
अगला सवाल, ये थोड़े से बिल्कुल ही धुंधले हैं दोस्तों, बहुत कम आपको दिखाई ही नहीं दे पाएंगे, पर मुझे समझ आ रहा है और मैं आपको बता रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 63 है आपकी स्क्रीन पर पहले, ठीक है। और सवाल है कि एक सिंक्रोनस मोटर में न्यूनतम आर्मेचर करंट उत्पन्न कब होता है। दोस्तों मैंने बताया आपको कई बार, सिंक्रोनस मोटर तीनों पावर फैक्टर पे चल सकती है, यूनिटी, लेगिंग और लीडिंग। लेकिन ध्यान रखने वाली और समझने वाली बात यह है कि मोटर के अगर करंट की ग्राफ वाली बात करें ना, तो मोटर के करंट का ग्राफ वी कर्व में चलता है, ध्यान रखना। आर्मेचर करंट और फील्ड करंट के बीच ही तो वी कर्व बनता है। इकाई पावर फैक्टर पर आर्मेचर करंट मिनिमम होता है, बाकी लेगिंग और लीडिंग दोनों पावर फैक्टर पर करंट का मान हमेशा अधिक होता है। हाँ, वो एक बात अलग है कि पावर फैक्टर की नेचर अलग हो जाती है उससे, लेकिन वैल्यू ऑफ करंट की अगर बात की जाए तो धारा का न्यूनतम मान केवल इकाई पावर फैक्टर पर यानी लेवल एक्साइटेशन में ही होता है। अंडर एक्साइटेशन में लेगिंग पावर फैक्टर और ओवर एक्साइटेशन में लीडिंग पावर फैक्टर पर भी मोटर की करंट हमेशा अधिक ही होती है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, 64 नंबर क्वेश्चन, दिखाई तो ये भी नहीं दे रहा, ये इस पेज की फ़ोटो में ही प्रॉब्लम हो गई थी, है ना। चलिए अगला सवाल, यदि एक सिंक्रोनस मोटर के तीन फेज में से कोई भी एक शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो क्या होगा। देखो भाई, अगर तीनों में से एक फेज शॉर्ट हो गया ना तो मोटर स्टार्ट नहीं होगा, नहीं चलेगा, चाहे सिंक्रोनस मोटर हो चाहे इंडक्शन मोटर हो। अगर तीन फेज नहीं मिलेंगे तो मोटर प्रॉपर वर्क नहीं करेगा, दो फेज मिलेंगे मोटर जल जाएगी। अपने प्लांट में इंडक्शन कई बार हुआ इंडक्शन मोटर में ऐसे, अगर गलती से दो फेज लगातार मिलते रहते हैं मोटर की वाइंडिंग तुरंत जल जाती है। बी ऑप्शन के साथ जाएंगे, स्टार्ट नहीं होगा। एंड अगला सवाल, एसी डीसी दोनों पर किस प्रकार के उपकरण का प्रयोग नहीं किया जा सकता। देखो माय डियर, ए ऑप्शन है इंडक्शन मीटर। हम सब जानते हैं induction motor, sorry induction meter केवल एसी पर ही काम कर सकते हैं, डीसी पर नहीं। और यहाँ पर एक ऑप्शन और नहीं है, ध्यान रखना, वो हो तब भी उत्तर कर सकते थे, PMMC permanent magnet moving coil वाला मीटर, ये केवल डीसी पर लगता है ना, एसी डीसी दोनों पर इसका भी नहीं हो सकता। जबकि डायनेमोमीटर प्रकार और इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप दोनों दे रखे हैं ना, इनका उपयोग हो सकता है, एसी डीसी दोनों पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगला सवाल है, 60 वाट 100 वोल्ट और 60 वाट 200 वोल्ट रेटिंग के दो लैंप हैं और 200 वोल्ट पर इनको सीरीज में जोड़ा गया, दोनों के द्वारा ली गई करंट कैसी होगी। देखो दोस्तों, पहली बात तो ये है कि ये चलेंगे ही नहीं। जो अपने 60 वाट वाला है ना, इसका रेजिस्टेंस हाई है, इस पर वोल्टेज ड्रॉप अधिक होंगे और ये तुरंत फ्यूज ही हो जाएगा। लेकिन खैर फ्यूज होने में कोई नैनो सेकंड तो लगे ही होंगे ना इसको, और उस नैनो सेकंड के दौरान अगर हल्की सी भी करंट चली होगी तो फिर सीरीज सर्किट है, इसलिए दोनों लैंप में धारा कितनी चलेगी, एक समान चलेगी, क्योंकि यहाँ पर फ्यूज होने वाला तो ऑप्शन दिया नहीं। अदरवाइज तो 60 वाट का लैंप फ्यूज हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि दोनों की रेटिंग अलग अलग है, रेजिस्टेंस अलग अलग है, ड्रॉप अलग अलग होगा। जब वोल्टेज ड्रॉप अलग अलग होगा तो फ्यूज होना ही है, लेकिन दोनों सीरीज में जुड़े हुए हैं, इसलिए अब धारा का मान पूछा है तो हमें क्या करना है, बी ऑप्शन के साथ जाना है कि दोनों में समान करंट प्रवाहित होगा। अगला सवाल 67 आपकी स्क्रीन पर है कि 3 ओम और 2 ओम के दो रेजिस्टेंस लगे हुए सर्किट में टोटल 5 एम्पियर करंट प्रवाहित होती है। बताओ इस 3 ओम वाले में से धारा कितनी प्रवाहित हो रही है। बहुत आसान क्वेश्चन है ना, मुझे नहीं लगता इसमें कोई दिक्कत है क्या। देखो रेजिस्टेंस का अनुपात दो अनुपात तीन है ना, तो समांतर में धाराओं का अनुपात अपोजिट होता है, तीन अनुपात दो में चलेगी। 5 एम्पियर की करंट है, 3 एम्पियर आर वन में से और 2 एम्पियर जो है वो आर टू में से चलेगी। इसमें तो कहीं कैलकुलेशन करने की ज़रूरत ही नहीं है। एंड आई होप कि आप भी इसको अच्छे से समझ पा गए होंगे। एग्जाम में आता फेस करते तो शायद आप 100% सही करते, मुझे नहीं लगता कि आपको इसमें कोई प्रॉब्लम होती क्या। अगला सवाल कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना आपके कितने सही हो रहे हैं इन 25 में से, ठीक है। 25 ही कराऊंगा इसमें, तो 25 अगले वीडियो में करेंगे। उसके लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन प्रेस करके रखो, जैसे सेकंड पार्ट आएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। 68 कह रहा है बैटरी की क्षमता किस में होती है, तो ये तो बहुत ही आसान से है ना, ए एच में होती है, एम्पियर आवर में होती है। मतलब क्या होता है, इतने एम्पियर की धारा इतने घंटे तक दे सकती है। एंड अगला सवाल 69, किस प्रकार की कैपेसिटर की कोडिंग के लिए कलर कोड यूज नहीं कर सकते? कैपेसिटर में भी कलर कोडिंग होती है जैसे रजिस्टर में होती है, लेकिन इनमें से कौन सा ऐसा है जिस पर कभी कलर कोडिंग नहीं होती? तो दोस्तों इसका उत्तर आएगा बी, सेरामिक कैपेसिटर, क्योंकि सेरामिक को मानते हैं कि ये जनरली छोटे आकार के होते हैं, इसलिए इन पर कलर कोडिंग ना होकर के इन पर डायरेक्ट नोटेशन दिया हुआ होता है। नोटेशन यानी कोई और कूट भाषा लिखी हुई होती है। कहते हैं कि इसकी बॉडी इतनी छोटी होती है कि इस पर टाइप कलर कोड बनाने के लिए जगह ही नहीं मिलती है। सो मेरा ऑप्शन इसमें बी रहेगा। आपका क्या मानना है कमेंट करके मुझे ज़रूर बता देना। अगला सवाल है, आरसी सर्किट में एक डीसी सोर्स के साथ जोड़ा गया सर्किट में करंट सबसे अधिक कब होगा? स्टार्टिंग के समय ही सबसे अधिक होगा, बाद में तो कैपेसिटर ब्लॉक करना शुरू कर देगा तो धारा चलेगी नहीं। एक बार एक इनिशियल जर्क आएगा, हालांकि कैपेसिटर क्या करता है, pass to AC block to DC, तो धारा चलने ही नहीं देगा, लेकिन इनिशियल क्षणिक रूप से एक बार धारा चलती है बस, वही ज़्यादा होती है और कहीं कोई करंट नहीं होता है। प्योर इंडक्टिव सर्किट है, करंट जो है वो वोल्टेज से 90 डिग्री लेग करता है, एक ऑप्शन। और दूसरा ऑप्शन याद रखना कि वोल्टेज जो है वो करंट से 90 डिग्री लीडिंग होती है, बात एक ही है ना, वोल्टेज आगे और धारा पीछे, दोनों ऑप्शन सही है, ठीक है।
धारा वोल्टेज से पीछे, वोल्टेज धारा से आगे, दोनों ऑप्शन याद रखना, दोनों आ सकते हैं पेपरों में। अगला सवाल ये कैलकुलेशन वाला है, थोड़ी बड़ी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, हालांकि ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं आपको डायरेक्ट हिंट दे देता हूँ इसके लिए। सीरीज सर्किट है, रेजिस्टेंस 50 ओम दिया, इंडक्टेंस 20 मिली हेनरी है, सर्किट में 100 वोल्ट और 50 हर्ट्ज की सप्लाई दी गई है, बताओ प्रतिरोध में करंट कितना है। देखो दोस्तों सीरीज सर्किट है ना, तो यहाँ पर आपको धारा के लिए आई बराबर वी बटे जेड वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा और जेड ज्ञात करने के लिए R square plus X L square का अंडरूट करना पड़ेगा और एक्स एल ज्ञात करने के लिए टू पाई एफ एल इतना करना है। सवाल यहाँ से शुरू होगा, पहले एक्स एल निकालो, फिर जेड निकालो, फिर करंट आएगा और करंट जितना भी आएगा वो इंडक्टर रेजिस्टर दोनों में से एक बराबर चलेगा। लेकिन अगर डायरेक्ट मैं आपको हिंट के रूप में दूँ ना, तो देखो लगभग अगर अपन देखें तो 50 ओम है और 100 वोल्ट है तो 2 एम्पियर के आसपास धारा आ रही है। निकाल कर देख लेना, एक्सएल इंडक्टिव रिएक्टेंस आपका लगभग 6.28 के आसपास आएगा। इसको 50 की स्क्वायर प्लस 6 की स्क्वायर का जोड़ करके जब आप अंडरूट निकालते हैं तो ये लगभग तिरपन ओम के आसपास आ जाएगा, ठीक है ना। और जब आप 100 वोल्ट में तिरपन का भाग देंगे तो आपको 1.98 एम्पियर ही उत्तर मिलेगा। खैर कैलकुलेशन करना और मुझे उत्तर कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों, मैं आपसे उम्मीद रख रहा हूँ। अगला सवाल है 73 की एक शुद्ध इंडक्टिव सर्किट है, इसमें अगर फ्रिक्वेंसी आधी कर दी तो धारा क्या होगा। देखो शुद्ध इंडक्टिव सर्किट में चलने वाली धारा को बोलते हैं I L. यहाँ पर आर नहीं है इसलिए जेड नहीं आएगा, तो और फॉर्मूला रहेगा I L बराबर वी बटे एक्स एल। और हम सब जानते हैं कि एक्स एल फ्रीक्वेंसी के समानुपाती है। अगर फ्रीक्वेंसी आधी होती है तो एक्स एल आधा होगा तो करंट क्या हो गया, दो गुना। बी उत्तर कर देना भाई, बात समझ रहे हो ना, बी उत्तर आ जाएगा, करंट डबल हो जाएगा। आर एल सी सर्किट है सीरीज वो भी, और रेजोनेंट हो गया तो इसे में क्या होता है, जेड और आर बराबर होते हैं, आई मैक्सिमम होता है, पावर फैक्टर यूनिटी होता है, फेज अंतर जीरो डिग्री का होता है। सारी बातें याद रख लेना। अभी अपना उत्तर आ जाएगा बी, करंट मिनिमम नहीं सॉरी मैक्सिमम और पावर फैक्टर यूनिटी, ठीक है। धारा अधिकतम होती है क्योंकि इसमें इम्पीडेंस मिनिमम होता है, राइट। एंड अगला सवाल आज का लास्ट पिचहत्तरवां, इल्यूमिनेशन की इकाई क्या है, ल्यूमिनस फ्लक्स की इकाई क्या है, तो ल्यूमिनस फ्लक्स की इकाई ल्यूमन होती है, ठीक है। बी उत्तर सही हो जाएगा। बस दोस्तों आज के आपको 25 क्वेश्चन ही करवाएंगे, पार्ट सेकंड में 25 क्वेश्चन जल्दी आएंगे। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, दोस्तों को शेयर कर दो। बहुत बहुत धन्यवाद सभी को।